उत्तरी अमेरिका महाद्वीप पर हम डिस्कस कर रहे थे एग्रीकल्चर ऑफ North America के बारे में। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप पर कृषि कहाँ पर कैसी कैसी है उसके बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने आपको बताया कि कनाडा में कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी एग्रीकल्चर हो रही है, क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं, कौन कौन सा क्षेत्र है, और उसके साथ ही साथ हमने आपको ये भी बताया कि कनाडा में कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं और कनाडा की कौन कौन सी इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं। अब इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे Agriculture in USA, ये that is United States of America. संयुक्त राज्य अमेरिका में कैसी एग्रीकल्चर की जाती है, कहाँ पर क्या है, किस चीज़ की पैदावार ज़्यादा होती है, किसका प्रोडक्शन है और यहाँ की मिनरल्स और इम्पोर्टेंट सिटीज़ के बारे में आपके साथ डिस्कस करेंगे। हमने आपको बताया कि 100 डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड, कौन सा 100 डिग्री वेस्ट, 100 डिग्री 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर जो है, ये मुख्यतः कहाँ पर हम बात कर रहे हैं, यूएसए में। ये क्या करता है, ये इकोनॉमिक डिवाइडिंग लाइन मानी जाती है यूएसए में। क्यों? क्योंकि ये इस एरिया में जो माउंटेन रीजन है और इस एरिया में जो प्लेन रीजन है, इन दोनों को डिवाइड करता है। ये लगभग यहाँ से जो 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर है, इसके पश्चिम में आपको माउंटेन्स मिलेंगे और इसके ईस्ट में आपको क्या मिलेंगे, प्लेन एरियाज मिलेगा। इसीलिए इसको यहाँ की क्या मानी जाती है, इकोनॉमिक डिवाइडिंग लाइन कहा जाता है। यूएसए को हम कुछ एग्रीकल्चरल रीजन्स में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें आपका आता है स्प्रिंग व्हीट बेल्ट रीजन, उसके बाद आपका आता है कॉर्न बेल्ट रीजन, कॉर्न मतलब मक्का, फिर उसके बाद आपका आता है कॉटन बेल्ट, टोबैको बेल्ट, फिर आपका truck farming region, winter wheat belt, fruit and vegetable belts. मतलब इसका मतलब ये हो गया कि हम उसकी बात करेंगे जहाँ पर स्प्रिंग सीजन में गेहूं की पैदावार अच्छी होती है, वो एरिया जहाँ पर मक्के की खेती होती है, वो एरिया जहाँ पर कॉटन का प्रोडक्शन होता है, वो एरिया जहाँ पर टोबैको का यानी तंबाकू का उत्पादन होता है, ट्रक फार्मिंग का है क्या है और कहाँ होती है, इसी के साथ ही डिस्कस करेंगे सूटकेस फार्मिंग क्या है और कहाँ होती है, विंटर व्हीट बेल्ट किधर है यानी कि ठंड में विंटर सीजन में गेहूं की पैदावार किधर होती है, फ्रूट एंड वेजिटेबल्स किस एरिया में प्रोड्यूस होता है, कहाँ पर, यूएसए में। ये सारी चीज़ें आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। पहले से बात शुरू करते हैं, बात करते हैं स्प्रिंग व्हीट बेल्ट रीजन की। तो स्प्रिंग व्हीट बेल्ट रीजन जो है, it is extended in prairies grassland. Prairies grassland यानी कि जो टेम्परेट ग्रासलैंड है वो यूएसए में किस एरिया में होगा, तो इसका जो ये अपर बेल्ट है, कौन सा, ये वाला जो रीजन है ये टेम्परेट ग्रासलैंड रीजन में आता है। इस एरिया में आपका क्या मिलेगा, स्प्रिंग व्हीट बेल्ट, यानी स्प्रिंग सीजन में यहाँ पर गेहूं की पैदावार होगी, टेम्परेट ग्रासलैंड इस क्षेत्र में पाया जाता है। अगर बात करते हैं कॉर्न बेल्ट की, तो कॉर्न बेल्ट के लिए आपका ये देखो जो ये सेंट्रल प्लेन रीजन है, जो ये ग्रेट प्लेन वाला रीजन है, ग्रेट प्लेन या ये आपको दिख रहा है सेंट्रल प्लेन रीजन, ये है आपका सेंट्रल प्लेन रीजन एरिया जो है, इस एरिया में किसका प्रोडक्शन होता है? कॉर्न का। इसीलिए इस पूरे रीजन को क्या कहते हैं? कॉर्न बेल्ट कहते हैं। और कॉर्न बेल्ट ही नहीं, अगर मैं आपको बताऊं तो यूएसए जो है, USA is the largest producer of the corn. ये मक्के का सबसे बड़ा उत्पादक है। कौन? यूएसए। कॉर्न यानी मक्का यहाँ पर एज ए फ्रूट यूज होता है और इसकी जो सूखी घास है वो कौन खाता है? वो कैटल्स के लिए यूज़ होती है। आप देखते हैं अपने यहाँ जब मक्के की खेती की जाती है क्या करते हैं लोग, बाल आप तोड़ लेते हो यानी मक्के को आप तोड़ लेते हो, उसके बाद उसके जो पेड़ है उसको क्या करते हो, चारा मशीन से काट करके किसको खिलाते हो, जानवरों को खिलाते हो। उस टाइम का ये हरा चारा भी है। तो अपने अपने यहाँ जब ये मानसून सीजन में जब ये तैयार होता है तो हरे चारे के रूप में इसको हम यूज़ करते हैं। उसी तरीके से यूएस में भी क्या होता है, जो कॉर्न है, जो मक्का है, जो उसकी बालियाँ हैं, उसको ये कैसे यूज़ करते हैं, वो एज ए फ्रूट उसको तोड़ के अलग कर लिया, बाकी जो घास है उसकी वो किसके लिए यूज होती है, कैटल्स के लिए, जानवरों को खिलाने पिलाने के लिए। कहाँ प्रोडक्शन होता है इसका, तो ये सेंट्रल प्लेन रीजन में होता है। और यहीं पर हमने आपको बताया था कि ये संगम नगरी कौन सी, ये रही संगम नगरी, जहाँ पर कौन, मिसौरी और मिसिसिपी रिवर आकर के मिलती हैं। ये कौन सी सिटी है, सेंट लुइस। तो सेंट लुइस फेमस है किसके लिए, वीट मिल्स के लिए, यानी कि गेहूं की मिल के लिए, और उसके साथ ही साथ किसके लिए फेमस है ये, मीट पैकेजिंग सेंटर। और यहीं पर इसी सेंट्रल प्लेन के ऊपर ये मिशिगन लेक के किनारे यहीं पर आपको क्या है, ये यहाँ पर आपको है शिकागो। और शिकागो क्या है, लार्जेस्ट मीट पैकेजिंग सेंटर है। शिकागो किसके लिए फेमस है, Chicago is famous as slaughter city, क्योंकि सब यहाँ पर स्लाटर हाउस है। और शिकागो किसके लिए फेमस है, शिकागो में सबसे बड़ा स्लम एरिया है। अब आप देख रहे हो कि ये सेंट्रल प्लेन रीजन है, यहाँ पर किसकी पैदावार होती है, मक्के की। इसके ऊपर का जो ये वाला एरिया है यहाँ पर क्या है, टेम्परेट ग्रासलैंड है। तो टेम्परेट ग्रासलैंड होगा यहाँ पर, ये होगा तो यहाँ पर क्या प्रोड्यूस होगा, हाँ, डेयरी इंडस्ट्रीज होंगी। डेयरी इंडस्ट्रीज़ के साथ साथ यहाँ पर क्या होगा, कैटल रियरिंग होगा। कैटल रियरिंग होगा तो वहाँ पर क्या होगा, मीट इंडस्ट्री डेवलप होगी, तो मीट पैकेजिंग सेंटर है। इसी वजह से यहाँ पर शिकागो में स्लाटर हाउस भी है और जो है कि ये लार्जेस्ट मीट पैकेजिंग सेंटर भी है। और ये आपका जो संगम सिटी है जहाँ पर मिसौरी और मिसिसिपी मिलती हैं, सेंट लूसिया, यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर वीट मिल्स और मीट पैकेजिंग सेंटर है। अब इसके बाद आपका आता है कॉटन बेल्ट। अगर हम कॉटन बेल्ट की बात करें तो पहले हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए, ये टेक्सास एंड ये गल्फ ऑफ मैक्सिको का जो ये कोस्टल रीजन है, इस बेल्ट को कहते हैं हम कॉटन बेल्ट। क्या कहते हैं, कॉटन। इस एरिया में कॉटन का प्रोडक्शन भरपूर मात्रा में किया जाता है। कहाँ पर, ये है आपका टेक्सास के साथ गल्फ ऑफ मैक्सिको का ये जो कोस्टल रीजन है ये पूरा, ये क्या कहलाता है, कॉटन बेल्ट। अच्छा, इसके साथ ही साथ यहाँ पर क्या है कि चूंकि यहाँ पर कॉटन का प्रोडक्शन होता है, इसी वजह से जो आपका टेक्सास है, ये टेक्सास ही किसमें है, लीडिंग इंडस्ट्री है किसकी, टेक्सटाइल की। अगर आपसे पूछे कि यूएसए में टेक्सटाइल इंडस्ट्री कहाँ डेवलप्ड है, तो आप उसके लिए ये बताओगे कि टेक्सास में। रीज़न कि टेक्सास के साथ साथ गल्फ ऑफ मैक्सिको के कोस्टल एरिया में किसका कौन सी बेल्ट है, कॉटन बेल्ट है।
अब इसके बाद आपका आता है टोबैको बेल्ट। तो टोबैको का प्रोडक्शन कहाँ पर होता है? तो टोबैको के लिए आपको अगर ध्यान आ रहा हो तो Virginia and West Virginia, Virginia and West Virginia, इस रीजन में, यूएसए के इस रीजन में किसका प्रोडक्शन होता है? टोबैको का, तंबाकू का होता है। इसी वजह से इसको क्या कहते हैं? टोबैको बेल्ट कहते हैं। किसकी? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। बात आती है ट्रक फार्मिंग की। तो सबसे पहली बात तो यह कि ट्रक फार्मिंग होती क्या है। ट्रक फार्मिंग का मतलब होता है कि मेट्रो सिटीज़ के अराउंड, आसपास के क्षेत्रों में की जाने वाली Agriculture, कृषि। कौन सी कृषि? मेट्रो सिटीज़ से कितनी डिस्टेंस पर? जैसे मान लो कि यहाँ पर कोई सिटी है तो सिटी में तो Agriculture होगा नहीं, सिटी के आसपास अराउंड में जो एरिया होगा, सराउंडिंग एरिया होगा, इन एरियाज में Agriculture, कौन सी Agriculture? इकोनॉमिकल, जो डेली यूजेस के मटेरियल्स हैं, जैसे वेजिटेबल्स हो गई, ठीक है, इस तरह की जो चीज़ें हैं जो डेली यूज में हो, होनी है कहाँ पर? यहाँ पर इन मेट्रो सिटीज़ में। और डिस्टेंस इतनी होनी चाहिए कि यहाँ से ओवर द नाइट, मतलब पाँच छः घंटे चार घंटे में इनका प्रोडक्ट इस सिटी में आकर के यूज़ होने के लायक हो सके। तो ऐसे में इन एरियाज़ में जो Agriculture किया जाता है उसको कहते हैं ट्रक फार्मिंग। ट्रक फार्मिंग में मेन उत्पाद क्या होता है, मेन जो प्रोडक्ट्स हैं वो क्या हैं? फल हैं, सब्जियां हैं जो यहाँ पर उगाई जाती हैं और यहाँ पर इनके मार्केट में आकर के बेची जाती हैं। कौन सी? जो सिटीज़ एरिया है, यानी अर्बन एरियाज़ में आकर के जो बेची जाती है। अब ट्रक फार्मिंग बहुत अच्छे तरीके से सिस्टम में हो, काम करे, उसके लिए जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड होता है वो होता है कि अच्छी, दैट इज़ डेवलप्ड रोड. क्यों? क्योंकि ये आपका मेट्रो सिटी हो गई जिसको प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट है, फलों की भी, सब्जियों की भी, डेली यूज वाले प्रोडक्ट जिसमें मिल्क, डेयरी, ये सब हो गया। अब ऐसे में अगर यहाँ से जिन एरियाज़ में ये प्रोडक्शन हो रहा है, यहाँ से प्रॉपर रोड कनेक्टिविटी अगर इन मेट्रो सिटीज़ की नहीं हुई तो यहाँ पर जो फल या सब्जियाँ फ्रेश निकलेंगी वो एक प्रॉपर टाइमिंग में इन मेट्रो सिटीज़ में नहीं पहुँच पाएंगी। उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्या रिक्वायर्ड होगा? डेवलप्ड रोड। अगर ऐसा है तो आसपास के एरिया में ट्रक फार्मिंग होगी और वो यहाँ पर आकर के यूज होगी। अब बात आती है कि यूएस में ट्रक फार्मिंग होती कहाँ कहाँ पर है। तो मेजर जो यहाँ पर अगर हम बात करें आपको, तो ये वेस्टर्न कोस्ट में कहाँ पर होगी? ये कैलिफोर्निया में होगी। इसके बाद यहाँ पर आप इधर देखोगे तो ईस्टर्न कोस्ट में आपका क्या हो गया? टेक्सास हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया? फ्लोरिडा। तो टेक्सास से लेकर फ्लोरिडा तक ये जो ईस्टर्न कोस्ट है यूएस का, ये टेक्सास से फ्लोरिडा तक ईस्टर्न कोस्टल एरियाज में, अटलांटिक ओशन में, यहाँ पर जो ये डेवलप्ड सिटीज़ हैं इनके आसपास ट्रक फार्मिंग होगी, और वेस्टर्न कोस्ट पर इधर कैलिफोर्निया वाले रीजन में होगी। और इतना ही नहीं, फिर ग्रेट लेक्स के आसपास डेवलप्ड सिटीज़ हैं तो इसके अराउंड जो ये डेवलप्ड जो सिटीज़ हैं, इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं, यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी, तो इनके आसपास भी क्या होती है? ट्रक फार्मिंग की जाती है। इन एरियाज़ में होता क्या है, ये इन सेंटर्स में क्या होता है कि स्पेसिफिक क्रॉप्स जो स्पेशल, मतलब जैसे ठंड का टाइम है, मटर खाने का टाइम आ गया हमारे यहाँ, तो सब्जी वाली मटर उगाएंगे। फिर जब टाइम आएगा तो यहीं पर फूल गोभी उगाएंगे। फिर जब टाइम आएगा तो यहीं पर क्या करेंगे, टमाटर, बैंगन, ये सारी चीज़ें, समझ रहे हैं, मतलब सीजनल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का प्रोडक्शन इन एरियाज़ में किया जाता है। अगर हम बात करें यूएस के लिए, तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट जो ये यूज़ करते हैं जैसे ये आप देख रहे हो, इस तरीके से ये अपना स्टैब्लिश करते हैं। ये फार्म्स हैं जो सिटीज़ के आसपास ही हैं और ये बहुत ही मशीनरी, बड़े-बड़े फार्म्स होते हैं जहाँ पर ये प्रोडक्शन करवाते हैं। इन प्रोडक्शंस में इनका क्या है, आप देख रहे हो, यहाँ पर सारी चीज़ें व्यवस्था की गई हैं पानी के लिए, फसलों की सिंचाई के लिए, सब चीज़ों के लिए, जिससे ये प्रोडक्ट रेडी होगा और ये प्रोडक्ट जा करके कहाँ पर बिकेगा, सिटी में। तो यहाँ पर जो प्रोडक्शन है वो क्या है, ब्रोकलीज का है, टोमेटो का है, रेडिसेज हैं, ठीक है, ऑनियन है, मेलन्स है, बीट्स हैं, स्ट्रॉबेरीज हैं, ऐसी जो डेली यूजेज वाले, जो इनके रेगुलर वाले मटेरियल्स हैं, वो सब के सब इन फॉर्म्स में उगाए जाते हैं और वहाँ सिटीज़ में जा कर के सप्लाई किए जाते हैं। तो स्पेशली ये बात समझ में आई। ये वेस्ट यानी ये कोस्टल एरियाज़ में जहाँ जहाँ पर सिटीज़ डेवलप हैं, वेस्टर्न कोस्ट में specially in California, eastern coast में टेक्सास से लेकर फ्लोरिडा, फिर ये ग्रेट लेक्स के का जो कोस्टल एरिया है यहाँ पर ये होती है। यहीं पर एक चीज़ आप ये भी जान लो कि आपकी जो सूटकेस फार्मिंग होती है, सूटकेस फार्मिंग का क्या मतलब है, ये भी इसके इनर रीजन ऑफ यूएसए में बहुत ही पॉपुलर है, ठीक है। इस फार्मिंग में क्या होता है, फार्मर्स क्या करते हैं, जो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री दोनों एक्टिविटीज़ एक साथ करते हैं, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी और इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ दोनों एक साथ करते हैं। सूटकेस फार्मिंग का मतलब ये हो गया कि फार्मिंग, जो फार्मर है, जो किसान है, वो अपने फार्म्स पे नहीं रहेगा। फॉर्म्स पे नहीं रहेगा का मतलब ये हो गया, जैसे आप ये देख रहे हैं, ये जो बड़े-बड़े फॉर्म्स हैं, तो क्या होता है कि जो किसान हैं, जो उनका एग्रीकल्चरल फॉर्म है, उसी एग्रीकल्चरल फॉर्म पर वो खुद भी एक कॉर्नर पे अपना घर बना के रहते हैं और अपने फॉर्म की देखभाल करते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन सूटकेस फार्मिंग में क्या है कि किसान अपने फॉर्म्स पर नहीं रहता है, पूरे टाइम नहीं रहता। जब उसकी रिक्वायरमेंट होती है, जैसे जब इसकी प्लोइंग होनी हो, जब खेत की जुताई होनी होगी, जब सीडिंग होनी हो, यानी कि जब बुआई होनी है, या फिर जब हार्वेस्टिंग का सीजन आए, जब फसल की कटाई होनी है, ऐसे ऐसे टाइमिंग पर वो यहाँ पर आकर के प्रेजेंट होगा, लेबर हायर करेगा, अपना काम करवाएगा, प्रोडक्ट्स लेगा और वापस ले जा करके अपना बेच करके फॉर्म से फिर निकल जाएगा। वो ऑल द टाइम यहाँ पर नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि इसके पैरेलल ही, इसके पैरेलल, इस फार्मिंग के पैरेलल ही वो अपनी इंडस्ट्रियल वर्क भी कर रहा है। तो एक तरीके से ऐसे लोग जो अपने एक काम को करते हुए फार्मिंग को भी एक अपना अनदर सोर्स ऑफ इनकम बनाते हैं, तो ऐसे लोग जो फार्मिंग करते हैं उसको कहते हैं सूटकेस फार्मिंग। ऐसे में क्या होता है सूटकेस फार्मिंग में, जब किसानों को ये लगता है, मान लो उन्होंने गेहूं की फसल बो दी और उनको लग रहा है कि इस बार उनको गेहूं में प्रॉफिट नहीं होना है, तो वो यहाँ पर आएंगे भी नहीं, उसकी हार्वेस्टिंग करवाने भी नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि उनको ये, इनको पता है कि भाई हमारा लेबर भी वेस्ट जाएगा, जो लेबरेज हम देंगे, जो लेबर आएगा उसको जो हम वेजेस देंगे, जो मजदूरी देंगे, वो मजदूरी भी मेरी क्या होगी, वेस्ट होगी। तो ऐसे टाइम पर वो इसको छोड़ भी देते हैं फील्ड को कि छोड़ो जाने दो, फिर नेक्स्ट टाइम पे जाकर नेक्स्ट क्रॉप उगाएंगे। इसके बाद आपका आता है विंटर व्हीट बेल्ट। तो विंटर व्हीट बेल्ट क्या है आपका, तो जो ग्रेट प्लेन है यूएसए का, that is famous as winter wheat belt. Great plain कौन सा, ये आप देख रहे हो, ये आप देखो, ये रहा आपका ग्रेट प्लेन रीजन, ठीक है, दिस वन। तो इस एरिया में क्या है, विंटर टाइम पर, विंटर के समय, सर्दियों के समय गेहूं की पैदावार यहाँ पर होती है, इसलिए इस रीजन को क्या कहते हैं, विंटर व्हीट बेल्ट कहते हैं।
नेक्स्ट रीजन आपका आता है फ्रूट एंड वेजिटेबल बेल्ट। तो फ्रूट एंड वेजिटेबल्स आपका कहाँ पर होगा? ये आपका सिचुएटेड होगा कहाँ पर? मेडिटेरेनियन क्लाइमेटिक रीजन जो आपका कैलिफोर्निया में है। तो कैलिफोर्निया में आपका ये किस एरिया में है आप ये देख रहे हो, ये है आपका कैलिफोर्निया का मेडिटेरेनियन क्लाइमेटिक रीजन। कौन सा है, कौन सा? ये सैक्रामेंटो और सैन जोआकिन रिवर की जो वैली है, जो कहाँ पर जाके मिलती है? बे ऑफ सैन फ्रांसिस्को में। तो ये जो सैक्रामेंटो और सैन जोआकिन रिवर की वैली है, यहाँ पर जो इसमें जाके मिल रही है, ये रीजन आपका क्या कहलाता है? ये है आपका मेडिटेरेनियन क्लाइमेटिक रीजन कैलिफोर्निया में। यहाँ पर फ्रूट्स भी होते हैं और वेजिटेबल बेल्ट, यानी कि स्पेशली अगर आपसे कहा जाए तो यहाँ पर सिट्रस फ्रूट्स का प्रोडक्शन होता है, और सिट्रस फ्रूट का प्रोडक्शन होगा तो इस एरिया में कौन सी इंडस्ट्री डेवलप होगी? बिल्कुल सही, वाइन इंडस्ट्री इस एरिया में डेवलप होगी। अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ की यूएसए में। अभी यूएसए तो हो गया, कैपिटल्स वगैरह हो गई, अब धीरे धीरे आपको कुछ इसके इंपॉर्टेंट सिटीज़ को जानना चाहिए। देखिए यहाँ पर इसका स्टेट है जॉर्जिया, और जॉर्जिया की कैपिटल क्या है? अटलांटा। तो अटलांटा जॉर्जिया की कैपिटल सिटी है। इसके साथ ही साथ Atlanta first soft drink launch करने वाली जो है कि सिटी है, और इसका जो फर्स्ट सॉफ्ट ड्रिंक था वो बहुत फेमस था और इंडिया में उसका बहुत विरोध भी हुआ था। कौन सा? कोका कोला। इसलिए अटलांटा को कोका कोला सिटी के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है? तो कोका कोला सिटी के नाम से किसको जानते हैं? जॉर्जिया की कैपिटल अटलांटा को। रीजन, क्योंकि ये सॉफ्ट ड्रिंक की कंपनी स्टार्ट करने वाली ये फर्स्ट सिटी है। फिर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये मैसाचुसेट्स, और इसकी कैपिटल क्या है? बोस्टन। बोस्टन किसके लिए फेमस है? तो बोस्टन फेमस है शू इंडस्ट्री के लिए, जूते की इंडस्ट्री के लिए ये फेमस है। कौन? बोस्टन। और एक चीज़ के लिए फेमस है ट्रिनिटी चर्च। ट्रिनिटी चर्च कहाँ सिचुएटेड है ये? तो ये है बोस्टन में। फिर नेक्स्ट आपका आता है शिकागो। तो शिकागो के बारे में आप जानते ही हैं क्या है भाई, यहाँ पर सबसे बड़ा स्लॉटर हाउस है, आयरन स्टील इंडस्ट्री है। ये कहाँ पर सिचुएटेड है? मिशिगन लेक के किनारे। कहाँ पर? इलिनॉइस में सिचुएटेड है। और क्या है यहाँ पर? वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्लम एरिया यहाँ पर है, ठीक है। और यहाँ पर क्या है आपका? विश्व धर्म सम्मेलन यहीं पर हुआ था, जहाँ पर स्वामी विवेकानंद ने क्या दिया था? अपना लेक्चर दिया था, भाषण दिया था जीरो पर। वो कहाँ पर सिचुएटेड है? शिकागो में, ठीक है। तो ये हो गई। फिर आपका आता है सिएटल। सिएटल आपका कहाँ पर है? ये रहा वॉशिंगटन। वॉशिंगटन में सिचुएटेड है सिएटल। और ये किसके लिए फेमस है? तो ये फेमस है एल्युमिनियम स्मेल्टिंग प्लांट के लिए। क्यों? क्योंकि यहीं पर आपका क्या है, इसी वजह से यहाँ पर एयरप्लेन इंडस्ट्री डेवलप हुई है। क्यों डेवलप हुई है? क्योंकि यहाँ पर एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग प्लांट है। कहाँ पर? वॉशिंगटन के सिएटल शहर में। अब आप देखो, आपको दो कंफ्यूजन होता है। वॉशिंगटन सिटी यहाँ पर है, वॉशिंगटन डीसी डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर है। वॉशिंगटन डीसी यूएसए की क्या है? कैपिटल है, और वॉशिंगटन इसका एक स्टेट है। तो ये दोनों चीज़ें कंफ्यूजन में नहीं रखिएगा। सिएटल किसकी सिटी है? वॉशिंगटन की।
और जब यहाँ तक आई हैं तो इसी के ठीक नीचे आपका क्या है, ओरेगॉन, और यही ये क्या है, पोर्टलैंड। पोर्टलैंड किसके लिए फेमस है? पोर्टलैंड फेमस है आपका सीमेंट इंडस्ट्री के लिए। जो सीमेंट आप यूज़ करते हो तो सीमेंट इंडस्ट्री कहाँ पर सिचुएटेड है? ओरेगॉन जो आपका है, ओरेगॉन जो आपका इसका स्टेट है वॉशिंगटन के ठीक नीचे वेस्टर्न कोस्ट पर, उसकी एक सिटी है पोर्टलैंड, वहाँ पर है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो इसी के ठीक नीचे कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया में आपको ये दिख रहा है लॉस एंजलिस। लॉस एंजल्स आपको दिख रहा है। लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया में सिचुएटेड है और आईटी सेक्टर के लिए ये फेमस है। आईटी सेक्टर का मतलब ये हो गया कि इसी के पास में, लॉस एंजल्स के पास में ही सिलिकॉन वैली है। आप जानते हो सिलिकॉन वैली का मतलब कि वो एरिया जहां पर चिप्स, या आप डायरेक्टली ऐसे समझो कि आईटी से रिलेटेड जहां पर माइक्रो चिप्स और इक्विपमेंट्स प्रिपेयर किए जाते हैं, उसको आप क्या कहते हो, सिलिकॉन वैली। तो सिलिकॉन वैली सिचुएटेड है कहाँ पर? कैलिफोर्निया में, लॉस एंजल्स के पास में। और लॉस एंजल्स किस लिए फेमस है? लॉस एंजल्स फेमस है हॉलीवुड के लिए। हॉलीवुड फिल्म सिटी यहाँ पर है, फैशन इंडस्ट्रीज यहाँ पर है, उसके लिए लॉस एंजल्स फेमस है। फिर यही कैलिफोर्निया में आपको दिख रहा है, ये है सैन डियागो। सैन डियागो किसके लिए फेमस है? ऑयल रिफाइनरी सेंटर यहाँ पर। क्या है यहाँ पर? ऑयल रिफाइनरी सेंटर सिचुएटेड है कहाँ पर? सैन डियागो में। फिर इसी के बगल में आपको दिख रहा है एरिजोना। एरिजोना की कैपिटल कौन सी है? फोनिक्स या फिनिक्स जिसको आप कहते हो। ये भी किसके लिए फेमस है? एयरप्लेन इंडस्ट्री और कंप्यूटर सिटी के नाम से ये फेमस है। यहाँ पर डेवलप है कंप्यूटर से रिलेटेड प्रोडक्ट, क्योंकि यहाँ पर सिलिकॉन वैली है, ये प्रोडक्ट्स ला करके कंप्यूटर एंड बाकी मटेरियल्स बनाते हैं और एयरप्लेन के से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें यहाँ पर डेवलप की जाती हैं। इसके लिए कौन फेमस है? फिनिक्स। फिर इसके ठीक ऊपर आपका आता है ऊटा। ऊटा की कैपिटल क्या है? सॉल्ट लेक सिटी। और ये सॉल्ट लेक के किनारे सिचुएटेड है, इस वजह से ये भी फेमस है। ये रही Salt Lake, the Great Salt Lake, और उसी के किनारे ये इसकी कैपिटल, ऊटा की कैपिटल है सॉल्ट लेक सिटी। ठीक है, उसी के किनारे इसलिए सॉल्ट लेक सिटी है, ऊटा की कैपिटल है इसलिए फेमस है। फिर इसके बाद आपको दिखता है कि ये विस्कॉन्सिन, विस्कॉन्सिन की कैपिटल है मेडिसन। ठीक है, किसके किनारे है? लेक मिशिगन के किनारे है। तो विस्कॉन्सिन की कैपिटल मेडिसन, ये भी फेमस है। क्यों फेमस है? क्योंकि मेडिसन भी एक कॉमर्शियल टाउन है। कैसा कॉमर्शियल टाउन है? जैसे इंडिया में मुंबई है, वैसे ही यूएस में क्या है? मेडिसन, जो किसकी कैपिटल है? विस्कॉन्सिन की। फिर आपकी आती है संगम सिटी। संगम सिटी का मतलब क्या हो गया? जहां पर मिसिसिपी और मिसौरी रिवर आकर के मिलती हैं। जहां पर मिसिसिपी और मिसौरी रिवर आकर के मिलती हैं। ये रही संगम सिटी सेंट लुइस। ये कहाँ सिचुएटेड है? ये सिचुएटेड है मिसौरी स्टेट में। फेमस क्यों है? क्योंकि वीट फ्लोर मिल्स यहाँ पर सिचुएटेड है और बियर इंडस्ट्री यहाँ पर डेवलप्ड है। फिर इसके बाद आपका आता है क्लीवलैंड। क्लीवलैंड आपको पता है कहाँ पर है? ये रहा लेक इरी के किनारे क्लीवलैंड। और ये किसके लिए फेमस है? तो ये फेमस है आयरन स्टील इंडस्ट्री के लिए। और ये पड़ता है आपका किसमें? ओहियो में। फिर आपका आता है Dallas, second largest city of the Texas. ये रहा डलास, सेकंड लार्जेस्ट सिटी किसकी? टेक्सास की। किसके लिए फेमस है? तो famous for machinery of petroleum refinery. Petroleum refinery के लिए जो मशीन्स यूज होती हैं उसके लिए फेमस है। फिर यहीं ओहियो में ही एक सिटी है अकरान, यानी कि ए के रॉन, ठीक है, ये कहाँ पर सिचुएटेड है? ओहियो में। Artificial rubber and tyre industry कहाँ पर सिचुएटेड है? यहीं पर, एक्रोन में ही। फिर आपका इसके बाद आता है डेनवर। डेनवर कैपिटल है किसकी? कोलोराडो की। ये कोलोराडो की कैपिटल होने के साथ साथ माइल हाई सिटी के नाम से भी फेमस है। किसके नाम से? Mile high city. Mile high city का मतलब ये हुआ कि सी लेवल से इसकी जो हाइट है वो एग्जैक्टली वन मील है, ठीक है, इसीलिए इसको कहते हैं माइल हाई सिटी। कौन है ये? ये है डेनवर, जो कि कोलोराडो की कैपिटल है। जो रॉकी माउंटेन रीजन है उसमें ये सबसे बड़ा नगर है, सबसे बड़ा शहर है। उसके साथ ही साथ डेनवर को ही यूएसए की पश्चिमी राजधानी यानी कि वेस्टर्न कैपिटल के नाम से भी जानते हैं। फिर इसके बाद डेट्रॉइट आता है। डेट्रॉइट कहाँ पर है आपको अच्छे से पता है, लेक इरी के इधर। क्यों फेमस है? ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए। फिर आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा है अल्बामा। अल्बामा में एक सिटी है बिर्मिंघम। ये जो बिर्मिंघम सिटी है अल्बामा की, ये आयरन स्टील इंडस्ट्री के लिए फेमस है। न्यू ऑरलियंस, यहाँ पर लुइजियाना में न्यू ऑरलियंस, ये जो आपको दिख रहा है ये है न्यू ऑरलियंस, ये रहा। ये फेमस एज रेलवे जंक्शन। किसके लिए फेमस है? गल्फ ऑफ मैक्सिको के कोस्टल एरियाज में सिचुएटेड न्यू ऑरलियंस, ये किसके लिए फेमस है? It is famous as a railway junction. और एक चीज़ है, कौन सी? मिसिसिपी रिवर, यहीं पर न्यू ऑरलियंस के किनारे ही क्या है, ये डेल्टा बनाते हुए यहाँ पर गल्फ ऑफ मैक्सिको में मिल जाती है। इसके बाद आपका आता है ह्यूस्टन। ये कहाँ पर है? टेक्सास में सिचुएटेड है। ये टेक्सास का सबसे बड़ा आधुनिक नगर है और उसके साथ ही साथ यह देश का सबसे बड़ा बंदरगाह भी है। कौन? ह्यूस्टन। फिर आपका यहाँ पर आता है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क किस नाम से फेमस है? इसे बिग एप्पल के नाम से जाना जाता है। ये यूएसए की largest commercial and trade city है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क में ही क्या है आपका? यूएनओ का हेडक्वार्टर है। और उसके साथ ही साथ क्या है यहाँ पर? American museum of natural history भी यहीं पर है। विश्व का सबसे बड़ा अजायब घर भी यहीं पर है। इसको नगरों का नगर भी कहा जाता है। और ये किस नदी के तट पर सिचुएटेड है? न्यूयॉर्क। हडसन रिवर हमने बताया था, हडसन रिवर के किनारे हडसन मोहाक वैली है और उसी के कोस्ट पर कौन सिचुएटेड है? न्यूयॉर्क। कौन सी वैली? हडसन मोहाक वैली। यहीं पेंसिल्वेनिया में एक सिटी है फिलाडेल्फिया, जो डेलावेयर रिवर के किनारे बसी हुई है। ये अपने ऐतिहासिक भवनों के लिए प्रसिद्ध है। स्वतंत्रता के दस्तावेज जो 1776 ईस्वी में साइन किए गए थे वो इसी के एक शहर में साइन किए गए थे। और ये जो फिलाडेल्फिया है ये क्वेटर सिटी के रूप में फेमस है। कौन सी सिटी? आप इसको बोलते हो क्वेटर सिटी। तो ये कल्चरल एंड हिस्टोरिकल बिल्डिंग के साथ साथ आपका क्या है, कल्चरल एंड हिस्टोरिकल सिटी के नाम से फेमस है फिलाडेल्फिया, जो कि पेंसिल्वेनिया में है। फिर सैन फ्रांसिस्को आप अच्छे से जानते हो, यहाँ पर सिचुएटेड है, कहाँ पर? कैलिफोर्निया में। और किसके लिए फेमस है? वाइन इंडस्ट्री के लिए फेमस है। उसके बाद आता है वॉशिंगटन डीसी। तो वॉशिंगटन डीसी क्या है? यूएसए की कैपिटल है, पोटोमैक रिवर के किनारे है, इसलिए फेमस है। पेंसिल्वेनिया में ही एक और जगह है Pittsburgh. Pittsburgh iron steel industry के लिए फेमस है। उसके बाद आपका आता है डुलुथ। डुलुथ कहाँ पर है? ये सुपर सुपीरियर लेक के कहाँ पर? साउथ में।
मिनेसोटा में सिचुएटेड है और ये भी किसके लिए फेमस है? आयरन स्टील इंडस्ट्री के लिए। मायामी क्या है? फ्लोरिडा का बीच है। किसके लिए फेमस होगा? ऑब्वियस सी बात है, ये एक टूरिस्ट प्लेस है और ये फेमस है, मायामी फेमस है आइसक्रीम्स के लिए। किसके लिए? आइसक्रीम के लिए। वॉशिंगटन डीसी के लिए आपको कुछ एक चीज़ें और बता दें। वॉशिंगटन डीसी आपका डिस्ट्रिक्ट कोलंबिया में स्थित है। 1800 ईस्वी से यूएसए की क्या है? कैपिटल है। Congress library, supreme court building, White House तथा पेंटागन यहीं पर सिचुएटेड है। केप कैनावेरल ये फ्लोरिडा में ही सिचुएटेड है और ये एक भूपग्रह प्रक्षेपण केंद्र भी है। तो ये भी आप जानते रहे, अगर कभी आपसे पूछे केप कैनावेरल कहाँ पर है तो ये फ्लोरिडा में है। अलास्का भी यूएस का ही पार्ट है, तो यहीं पर जहाँ पर ये अल्यूशियन, ये अलास्का पेनिनसुला ख़त्म होता है, यहीं पर है डच हार्बर। डच हार्बर एक पोर्ट होने के साथ साथ यूएस की जो नौसैनिक, जो इसका नेवी का स्टेशन भी है। जून 1942 में जो जापान पर जो परमाणु बम गिराए गए थे वो यहीं से जो है कि वो प्लेन उसने उड़ान भरी थी, जो जाकर के जापान पे वो बम उसने गिराए थे। और इसी के वेस्ट में यहीं से इंटरनेशनल डेट लाइन होकर क्रॉस होती है। एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पूरब में स्थित है कौन? डच हार्बर। अलास्का का पार्ट है, लेकिन चूंकि अलास्का यूएस का पार्ट है तो इसलिए ये यूएस का भी इंपॉर्टेंट सिटी होगी। और कुछ चीज़ें ये भी जान लो, अमेरिका के पश्चिमी तट पर कौन है? कैलिफोर्निया है। कैलिफोर्निया अमेरिका का सबसे पश्चिमी राज्य है। कैलिफोर्निया राज्य में एक भ्रंश घाटी स्थित है, इसे क्या कहते हैं? सैक्रामेंटो और सैन जुआकिन घाटी कहते हैं, दोनों रिवर के उसमें जो है। इसे कैलिफोर्निया की घाटी अथवा सैन एंड्रियास भ्रंश भी कहते हैं। सैन एंड्रियास भ्रंश दुनिया के विनाशकारी भूकंपी क्षेत्रों में से एक है और कैलिफोर्निया की भ्रंश घाटी में खनिज तेल का विशाल भंडार स्थित है। अमेरिका में कैलिफोर्निया की घाटी में खनिज तेल का सर्वाधिक भंडार है। इसके अतिरिक्त खनिज तेल का सर्वाधिक दोहन भी यहीं से किया जाता है। यहाँ से इस घाटी से जो तेल निकाला जाता है उसका शोधन यानी उसका रिफाइनरी कहाँ पर होती है? रिफाइनिंग वो सैन फ्रांसिस्को की तेल शोधनशाला में होती है, वहाँ पर जो रिफाइनरी है। सैन फ्रांसिस्को को गोल्डन गेट भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं Transport in North America की। तो अमेरिका में वैसे सभी टाइप के ट्रांसपोर्ट डेवलप हैं, लेकिन अगर हम कनाडा और यूएसए को अलग-अलग देखें तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कनाडा की, तो कनाडा में एक ट्रांस कनाडियन पैसिफिक रेलवे है जो प्रिंस रूपर्ट से हैलीफैक्स तक है। प्रिंस रूपर्ट आपका ये रहा और हैलीफैक्स आपका ये रहा, नोवा स्कोशिया जो इसका स्टेट है। तो कनाडा की टेरिटरी नोवा स्कोशिया, उसकी कैपिटल हैलीफैक्स, और ये रहा आपका प्रिंस रूपर्ट, ये ब्रिटिश कोलंबिया का पार्ट है। तो यहाँ से यहाँ तक जो ये रेट जो ट्रेन रूट है इसको क्या कहते हैं? ये इसको कहा जाता है ट्रांस कनाडियन पैसिफिक रेलवे। और फिर एक है ट्रांस कनाडियन नेशनल रेलवे। तो जो ट्रांस कनाडियन नेशनल रेलवे है वो ये वैंकूवर, जो मेन लैंड पे वैंकूवर है, यहाँ से लेकर के न्यू फाउंडलैंड में जो ये सेंट जॉन्स है, यहाँ तक की जो ये रेलवे लाइन है ये फेमस है किसके नाम से? ट्रांस कनाडियन नेशनल रेलवे के नाम से। इन दोनों ही रेलवेज का जो हेडक्वार्टर है वो हेडक्वार्टर यहाँ कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल में।
और फिर अगर हम बात करते हैं Transport in USA की, तो यूएसए में नॉर्थ में एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल हाईवे है जो सियाटल से न्यूयॉर्क तक है। सियाटल ये रहा, इस ये किसको कनेक्ट करता है? न्यूयॉर्क को। तो ये हो गया नॉर्थ ट्रांस कॉन्टिनेंटल हाईवे। फिर इसके बाद आपका आता है सेकंड कि मिडिल ट्रांस कॉन्टिनेंटल हाईवे, ये लॉस एंजल्स से न्यूयॉर्क तक जाता है। तो लॉस एंजल्स कहाँ पर है? या यहाँ से ये कहाँ तक जाता है? ये न्यूयॉर्क तक जाता है। फिर इसके बाद आपका आता है साउथ ट्रांस कॉन्टिनेंटल हाईवे, ये सैन डियागो से न्यूयॉर्क तक जाता है। तो ये रहा सैन डियागो, यहाँ से ये जाता है कहाँ तक? न्यूयॉर्क तक। तो ये तीन कॉन्टिनेंटल ट्रांस कॉन्टिनेंटल हाईवेज हैं जो कहाँ से कहाँ तक हैं? सियाटल से न्यूयॉर्क, लॉस एंजल्स से न्यूयॉर्क और आपका सैन डियागो से न्यूयॉर्क तक है। ठीक। और अगर कभी आपसे पूछा जाए कि native people of North American को क्या कहते हैं, तो उनको कहते हैं रेड इंडियंस। क्या कहते हैं? रेड इंडियंस। ठीक है, तो फिर इसी के साथ ही आपका हमने कोशिश किया है कि नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो सकते हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो किसी भी एस्पेक्ट से हों, उन सभी को कवर करने का पूरा पूरा प्रयास किया है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ इससे आपको हेल्प मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप देखते रहिए videos by DRSMATHS and DRS Toppers Live. Playlist में जाइए, मैथ्स एंड ज्योग्राफी के वीडियोस आप देखते रहिए। आपके जो भी डाउट, जो भी क्वेश्चंस हैं, कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं रेगुलरली। वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करके दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से जरूर प्रेस कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।